लेके नॉर्मल डिस्टिबिशन का एक वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन लेकर के चलते हैं यह कई बार एक्जाम में पुछा जा चुका है In a test on 2000 electric bulbs it was found that the life of particular MAC was normally distributed with an average life 2040 hours and standard deviation of 60 hours estimate the number of bulbs likely to burn for first more than 2150 hours less than 1950 hours more than 1920 and less than 2160 मतलब यह अपने को यहाँ पास mean भी दिया हुआ है standard deviation भी दिया हुआ है एक bulb का जो average life है वो 2040 hours है तो 2000 में से कितने bulb होंगे जिसका average life 2150 से ज्यादा होगा और ऐसे कितने bulbs होंगे 2000 में जिसका life जो है 1950 से कम होगा और ऐसे कितने bulb होंगे 2000 में जिसकी life इन दोनों के बीच में होगी यह अपने को निकालना है जबकि average life अपने को दिया हुआ है कुछ भी नहीं करना है बहुत easy सवाल है देखें जो भी कोशन आपको दिया रहेगा जैसे जो normal variant है 2150 इसका z score निकालिएगा x minus mu upon sigma से इसका z score निकालिएगा इसका z score जो भी table से निकलेगा जो भी z score निकलेगा उसका table देख लेंगे कौन सा area under normal curve से normal curve से इसका क्या निकाल लेंगे area निकाल लेंगे यह z की value यहां से z की value आजाएगी फिर table की सहाइता से अपने को area निकल जाएगा है ना area under the normal curve कितना है जो भी normal curve का area रहता है यह probability को denote करता है यहां पास mean होता है है ना और इधर 0.5 होता है और इधर 0.5 होता है इसको minus denote करते हैं पूरी की probability अपने जानते हैं पूरी की probability कितने होती है वन होती है ठीक है जो भी area निकलेगा यहां से वो probability को दर्स आएगा probability निकल जाएगा यहां से एरिया जो निकलेगा probability निकल जाएगा एक bulb के लिए उसमें 2000 का multiply कर लेंगे 2000 का multiply कर लेंगे तो कितने number of bulbs होंगे जिसकी life जो है इसने के आजपास होगी वो यहां से आपको निकल जाएगा सभी को normal distribution curve से बनाएंगे कुछ भी नहीं है normal distribution curve के लिए आप video number one देख लीजेगा इस concept मैं उसमें बताया हूँ अपन कुछ भी नहीं करेंगे जो भी questions आपको दिया गया है more than 2150 या less than 1950 कुछ जो भी दिया हुआ है उसका आप पहले Z score निकालिए यह formula Z score का दिया हुआ है Z score निकालने के बाद आप table देखिए टेबल से आपको area मिल जाएगा जो यह area जो मिलता है यह probability को दरसाता है यह probability को दिखाएगा तो यहां से जो भी area निकलेगा वो इस पूरे area का probability को दरसाएगा उसमें जितना भी 2000 electric bulbs के बारे पुछा है जो number है उ इसकी average life इससे ज्यादा होगी चलिए एक एक करके आपको solve करते हैं देखते हैं कैसे निकलेगा इसका solution कैसे देंगे solution given that इसमें क्या-क्या चीज़ आपको दिया हुआ है आप उसको पहले लिख लेंगे given that average life आपको दिया हुआ इक्ता दिया हुआ है 60 hours यह आपको दिया गया है first को calculate करेंगे for variate x equals to 2150 for 2150 लेकिन आपके लिए से यह पूछा गया है कि more than 2150 के बारे पूछा गया है तो अपन 2150 निकालते हैं जब भी area निकालेंगे तो 2150 से आगे की area को निकालेंगे तो यहाँ पास आप z score को निकालेंगे z score equals to क्या हो जाएगा x minus mu upon sigma से हो जाएगा x की value कितना है आपके पास 2150 minus 2040 sigma की value कितना है 60 तो यह निकालेंगे तो z equals to 1.83 आएगा ठीक है अब क्या करना है इसकी value को आपको area under normal curve से देखना है area under normal curve से इसकी value देखना है आपको कितना है है तो z equals to चलिए मैं यहाँ table बना करके बताता हूं कि कितना होगा करके कैसे निकालते हैं table कैसे देखना z score 1.83 निकला z score यहाँ पास रहेगा तो इसके against में area against z score इसके against में area किकना रहेगा area किसका पूछ रहा है normal distribution कर्व का एक बन इसको normal कर्व में समझ लिजिए कि यह पूछ क्या रहा है यह अपन किस पे निकाल है 2150 पर exact 2150 निकाल है लेकिन यह more than 2150 आवर्स के बारे में पोछ रहा है तो इसको पहले आप इस table से समझने की कोसिस किजिए यह normal distributed curve है ठीक है यहाँ पास mean है यह कितना है 2040 इससे जो ज्यादा होगा वो राइट हैं साइट पे होगा तो यहाँ पास z equals to कितना है यहाँ पास जो z की value है 1.83 यह है यहाँ पास इसकी value कितना है 2150 ठीक है तो x equals to 2150 पर अपन निकाल रहा है z score 1.83 मतलब यह वाले area निकाल है यह वाली area को निकाल है ठीक है यह वाली area तो required area against z 1.83 कितना मिलेगा required area अपन इससे निकालेंगे area under the normal curve ऐसा table आपको book में मिलेगा exam में भी मिलेगा यदि value दिया रहेगा यदि नहीं दिया रहेगा तो आप area under normal curve का table मांग सकते हैं तो उसमें क्या देखें यहाँ 0.001 0.2 ऐसा करके 1.8 1.92 ऐसा करके पूरा लिखा रहेगा data यहाँ इसकी value दी रहेगी कभी-कभी क्या होता है कि आपको area दिया रहता है वहां से z score निकालना रहता है कभी-कभी z score दिया रहता है वहां से area निकालना रहता है इससे ठीक पहले वाले कोशन में में जो video number two है वहाँ area से related अपन z score निकाल देते हैं जहाँ पास अपने को mean और standard deviation का value निकालने के लिए बोल आ गया था, वहाँ area दिया गया था, उससे z score निकाले थे, यहाँ z score से अपने क्या निकाल रहे हैं, area निकाल रहे हैं, तो ऐसा लिखा रहेगा, है ना, आप table में एक बार देख लीजिए इसको, अपने को किस पे value चाहिए, 1.83 पे, ठीक है, तो 1.8 यहाँ पास लिखा इसका 3 नंबर का देख लीजिए, 0, 1, 2, 3, तो 0, 1, 2, 3, तो इस 1.83 की value 0.4664, यह आएगा, ठीक है, निकालना सिख गए, z score के correspondence area कैसे निकालता है, table से, आप मेरे ख्याल से सीख गया होगे, 1.82 बोला रहता, 1.82 बोला रहता, तो 1.8 और 2 के correspondence यह है, तो 0.4656, यह निकलता, ठीक है, तो ऐसा अपन table देखते है, clear है, तो required area against Z score में कितना निकल गया, 0.4664, अपने required area क्या चाहिए, बल्ब, ऐसे बल्ब की संख्या चाहिए, जिसकी life जो है, more than 2150 hour से जादा हो, 2150 hour से जादा हो, more than, more than कहने का मतलब इधार, इस side का area से, पूझ रहा है, यह वाला area, ठीक है, यह वाला area निकालना है अपने को, तो यहाँ से required area, required area, यह वाला area कैसे निकालेंगी, देखें, यहाँ से ले करके, पूरा यहाँ तक जो रहता है, 0.5 रहता है, यहाँ से यहाँ तक पूरा 0.5 है, ठीक है, इस में से मैं इतना को minus कर तो यह area मेरे पास बचा रहेगा, खिक है, तो इसको अपन कैसे लिखेंगे, required area में अपन क्या करेंगे, यह पूरा area में से इतना area को minus कर देंगे, तो यह अले area बचा रहेगा, खिक है, तो यह 0.5 में से minus कर दिये, 0.4664, तो यह आपका probability निकल गया, 0.0336, यह required area निकल गया, यह इसकी area देखकर के अपन probability निकल गया, यह पूरे की probability 1 होती है, इधर 0.5 रहेगा, इधर 0.5 रहेगा, पूरे की probability 1 होती है, अपन चानते है, probability के रोल से 1 होती है, एक average life, जो है एक bulb का, जो more than, 2150, more than रहे, तो उसका probability यह है, तो number of bulbs अपने को कितना दिये है, 2000 बल्म में से है, तो इसको कैसे लिखेंगे, देखे, इसको 2000 से multiply कि दिये, the number of bulbs, the number of bulbs, the number of bulbs, likely to burn, more than 2150 hours, is, यह जाएगा, 2000 into 0.0336, इसका multiply कि जाएगा, 67.2 आएगा, number of bulbs है, तो point में बल्म हो नी सकता, तो 67 bulbs ऐसे होंगे, जिसका जो life होगी, वो 2150 hours से जाता होगी, यह निकल गया, तो बहुत easy है, आपको केबल टेबल देखना है, required area निकालना है, required area निकालने के बाद 2000 से multiply करने के बाद दर आ जाएगा, ठीक, second part करते हैं, less than 1950, तो less than 1950 का अपन नॉर्मल ग्राफ से देख लेंगे, अपन वेरियेट x equals to, for x equals to 1950 पे z score को अपन क्या करेंगे, z score निकालेंगे, यह हो जाएगा, x minus mu by sigma, तो x किता था, आपने पास, 2040, और sigma की value किता था 60, तो यहाँ से z equals to हो जाएगा, 1950, 2040, और यह 60 हो जाएगा, तो इसकी value आइगे करेंगे, तो minus 1.5, अब इसके z के against area निकालेंगे, area under normal curve से area निकालेंगे, किसका area निकालेंगे, इसका देखिए, यह normal curve है, सब चीज को आप यहीं से calculate करेंगे, यह normal curve है, यह mean है, mean 2040 है, तो 1950 इससे कम है, 1950 इससे कम है, मतलब इस side होगा यह, यहाँ पास x equals to कित्तर निकालेंगे है, 1950, ठीक है, यह कम होगा, तो आप से क्या पूछा जा रहा है, देखिए, इस side का, यहाँ पास z कितना आया, minus 1.5, यह वाली line पे है, ठीक है, लेकिन minus का, अपन एरिया नहीं निकाल सकते, तो minus z नहीं रहता, यहाँ minus z नहीं रहता, लेकिन यह जो है, bell shape का होता है, और क्या होता है, symmetrical about the mean, mean के about यह symmetrical होता है, तो इसकी value निकालने के लिए, इसको आपको positive बनाना पड़ेगा, जितना negative side है, उतना ही positive side, मतलब यह वाले area इधर है, इतना तक ही होगा, है ना, इस side का भी निकाल सकते, तो जहाँ भी z negative होगा, तो उसके correspondence आप area नहीं निकाल सकते, क्योंकि यह positive में दिया हुआ है, लेकिन क्या होता है, कि यह symmetrical होता है, तो जितना minus है उसको plus consider कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है, तो यहाँ पास अपन इसका area निकालेंगे 1.5, 1.50 पे, तो यहाँ कहीं पास होगा 1.5, ठीक है, तो 1.5 का 0 देखें कितना है, उसको देख लीजिए, देखें, area against, area against, z, z score, इसका area कितना निकलेगा, 1.5, यह देखें, यह 2040 यहाँ, 1950 है, इसी के अपन वैल्यू निकाल रहा है, मतलब यह वाला area निकाल रहा है, यह वाला area, ठीक है, 1950 तक का, तो इसका 1.5 का 0 देखेंगे, तो इतना आएगा, यह हो जाएगा, 0.4332, यह आएगा, ठीक है, लेकिन अपने से क्या पूछ रहा है, less than 1950, अपने से पूछ रहा है, less than 1950 hours, है ना, तो 1950 से less इस साइड होगा, यह वाला, तो इसको कैसे निकालेंगे, हैंस, required area equals 2, क्या बजाया थे, यह पूरा का पूरा, यहां से यहां तक जो है, 0.5 होता है, यह आदा पार्ट इदा था, 0.5 में से, इतना को आप minus कर दीजिए, यह area को minus कर दीजिए, यह वाली area आपके पा आपके पास कितना आ गया, देख लिजिए, जो required area निकलेगा, वो 0.0668, यह निकलेगा, ठीक है, यह जो area है, यह निकला, मतलब इसकी probability इतना आई, तो अपने को कितने 2000 bulb में से पूछा है, number of bulbs likely to burn, likely to burn, less than, less than 1950 hours is equals to, कितना हुजाएगा, 0.0668 into 2000, यह आजाएगा, 133.6, या किसी को आप 133 bulbs बोल सकते हो, 133 bulbs ऐसे होंगे, जिसका average life जो होगा, 1950 से less होगा, ठीक है, यह आपको clear हो गया होगा, ठीक है, अब third वाले को निकालते हैं, कि जिसकी average life इसके और इसके बीच में हो, कुछ भी निकालना है, x बरावे इसको माल लेना है, x बरावे इसको माल लेना है, दोनों के बीच का area निकाल देंगे, फिर area, required area निकाल देंगे, और उसको जितना बीच का probability आएगा, उनको 2000 से into कर देंगे, तो number of bulbs इन दोनों के बीच का निकाल जाएगा, देखे, थर्ड पार्ट को करते हैं, कि number of bulbs निकालना है, more than 19 to 0 hours उसकी life हो, और less than इन दोनों के बीच में होना चाहिए, bulb का life, तो देखे, कैसे निकालते हैं, पहले इसका भी z score निकाल लिए, और इसका भी z score निकाल लिए, फिर उसका area निकालेंगे, for x equals to, यह यहाँ लिख देता हूँ, for x equals to 19 to 0, इसके लिए z score क्या हो जाएगा, देखे, z is equals to 19 to 0, minus mu की value किता है, sorry, यह x में mu की value, mu की value है, 2, 0, 4, 0, upon 60, यह minus में आ जाएगा, minus 2, for x equals to 2160, यहाँ से z score देखेंगे, तो यह आ जाएगा, x 2160, minus 2, 0, 4, 0, by 60, इसको solve कीजेगा, तो 2 निकलेगा, तो यह जो z score है, यह देखे, इसकी जो probability है, तो अच्छे से बना लिजेगा, यह यहाँ mean है, और यहाँ, जो z score है, यह minus 2 के पास है, z is equals to minus 2, यहाँ पास माल लिजेगा, z is equals to 2 है, फिक है, और यह जो है, z का negative value तो निकलता नहीं है, इस side की value निकलेगा नहीं, तो जितना यह होगा, उतना ही, इस side भी होगा, यह range और यह range बराबर होगा, अपने को इसी का required area इसी का निकालना है, इसी का required area निकाल करके, 2000 से multiply करना है, तो यहाँ जो probability निकलेगा, उसको अपन कैसे निकलेगा, उसको देखिए, जहाँ कि जो भी probability होगी, वो probability minus 2 से, z is less than equals to 2 के बीच में नहीं, यह probability होगी, z जो होगा, यह minus 2 से 2 के बीच में होगा, लेकिन इसका z इसको रापण निकालना ही सकते, इसका area इतना ही होगा, जितना area इसका होगा, तो यह हो जाएगा, 2, 2P02Z202, ठीक है, अब क्या करना है आपको, 2 into, यह समझ में है आपको, यह minus 2 से 2 कर लिए है, लेकिन इसका z score, देखे, minus का table यहाँ, minus का table होता ही नहीं है, तो अपने क्या करेंगे, जितना area इसका होता है, उतना area प्लस का भी होता है, क्योंकि यह symmetrical होता है, तो area में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यह इतना ही आएगा, z score इसका इतना ही आएगा, तो 2 into, अब इसका area under normal curve निकालेजे, किसका, z is equals to 2 का, तो z is equals to 2 का, area under curve निकालेंगे, तो यह निकलेगा, 2 का देखिए, 2 का 0 देखिणा है, तो यह निकलेगा, 0.4772, तो इसका multiply केजिए, to 2 is a 4, 4, 5, 9, यह 0.944 निकलेगा, ठीक है, यह area इतना निकलेगा, इसमें क्या है, number of bulbs, likely to likely to burn more than 1920 hours and less than less than 2160 hours is equals to किते नमब अव बॉल्स पह है, 2000 into 0.9544 तो इसका result कितना आएगा, 1908.8 आएगा, साइड इसका, 1908.2 यह number of जो बल्ब्स होंगे, वो 1908 ऐसे बल्ब होंगे, जो कि इसरेली में होंगे, जिसका एवरेज लाइप इसकी बीच में होगी, ठीक है, मेरे ख्याल से आपको पूरा समझ में आ गया होगा, यदि समझ में आ गया होगा, तो वीडियो बाप लाइप करेंगे, अपने दोस्तों के साथ सेयर करेंगे, और यदि इसमें कुछ प्रॉब्लम होगा, तो आप कमेंट करके मेरे इसे पोस सकते हैं, थैंक्यू, थैंक्यू वेरी मच्च,